राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आप सभी के ऊपर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का हमेशा आशीर्वाद बना रहे। एक बार आप भी मेरे साथ भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी और पुरुषोत्तम भगवान के नाम का जयकारा लगाइए। आइए आप भी मेरे साथ बोलिए, जय हो पुरुषोत्तम भगवान की जय, जय हो विष्णु भगवान की जय, जय हो माता लक्ष्मी की जय, जय हो ग्यारस माता की जय। आज इस अध्याय में हम पुरुषोत्तम मास की हरिवल्लभा एकादशी की कहानी सुनेंगे। सब धर्मों के ज्ञाता, वेद शास्त्रों में पारंगत, सबके हृदय में रमण करने वाले श्री विष्णु भगवान के तत्व को जानने वाले श्री स्कंद मुनि जी जब अपने अट्ठासी हजार ऋषि मुनियों के साथ बैठे हुए थे, तब सभी ऋषि मुनियों ने स्कंद मुनि से पूछा कि हे मुनिवर, ऐसा कोई व्रत बताइए जिससे ज्ञान, ध्यान, इंद्रियों का निग्रह किए बिना भुक्ति, मुक्ति और स्वर्ग की प्राप्ति सुलभ हो। उनके ऐसा पूछने पर लोक के कल्याण में संलग्न रहने वाले स्कंद मुनि बोले कि हे ऋषि मुनियों, तुम सब ने मनुष्य की भलाई के लिए बहुत उत्तम प्रश्न किया है। हे ऋषि मुनियों, पुरुषोत्तम मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी के दिन बिना जल के जो उपवास रखता है वह इस संसार के सभी सुखों को प्राप्त करके मरने के बाद स्वर्ग ही पाता है। इस संबंध में मैं तुम्हें एक पौराणिक परंतु पवित्र कथा सुनाता हूँ। परमा एकादशी के दिन से पंचरात्रि व्रत शुरू किए जाते हैं। पंचरात्रि व्रत का पालन करना अत्यंत कठिन है। जो भी व्यक्ति इस व्रत को करना चाहता है उसे परमा एकादशी के दिन से अमावस्या तक पूरे पाँच दिन तक और पाँच रात तक निर्जला व्रत करना चाहिए। इस व्रत में केवल पाँच माशे जल पीने का प्रावधान है, अर्थात केवल विष्णु चरणामृत लेते हैं। एक बार बहुत पुरानी बात है। एक बार एक नगरी में एक वेश्य था। वह बहुत कंजूस और नास्तिक प्रवृत्ति का था। कोई व्रत उपवास और दान पुण्य नहीं करता था। उसने कभी किसी निसहाय की मदद नहीं करी, ना ही किसी भूखे को भोजन और प्यासे को पानी पिलाया। वह अपने व्यापार के सिलसिले में एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाया करता था। तब एक बार की बात है, एकादशी आई। एकादशी का अनजाने में ही भूखे प्यासे रहने से उसका निर्जला उपवास हो गया। तब द्वादशी के दिन भूख प्यास से बेहाल उस वेश्या ने एक तालाब देखा। वह दो दिन से भूखा प्यासा था। उस तालाब में उस समय एक ब्याही गाय पानी पी रही थी। तब उस वेश्या ने उस गाय को मारकर हटाया और खुद पानी पीने लगा। इस तरह समय बीतने लगा।
वेश्या का अंतिम समय आया तो वह बहुत तड़प तड़प कर मरा। उसके बाद यमदूत उसे मुगदरों से मारते हुए धर्मराज जी के पास लेकर गए। तब धर्मराज जी ने चित्रगुप्त जी से कहा कि हे चित्रगुप्त जी, इस वेश्या के कर्मों का लेखा जोखा पढ़कर सुनाइए। तो चित्रगुप्त जी ने धर्मराज जी को उसके कर्मों का लेखा जोखा पढ़कर सुनाया और कहा कि हे धर्मराज जी, इस वेश्या ने अपने जीवन काल में कोई पुण्य का कार्य नहीं किया, न ही कोई व्रत उपवास किए और न ही कोई दान पुण्य किया, लेकिन इससे अनजाने में ही सावन मास की एकादशी का निर्जला उपवास हो गया, लेकिन साथ ही इससे एक महापाप भी हुआ। जब ये दो दिन से भूखा प्यासा था तो तालाब पर पानी पीने गया। वहां एक ब्याही गाय पानी पी रही थी। इसने उस गाय को हटाया और खुद पानी पीने लगा। इसलिए हे धर्मराज जी, अब आप स्वयं निर्णय करिए कि इसे स्वर्ग मिलेगा या नरक। तब धर्मराज जी ने कहा कि हे चित्रगुप्त जी, माना कि इससे अनजाने में सावन मास की एकादशी का निर्जला उपवास हो गया और साथ ही इसे ब्याही गाय को हटाकर पानी पीने का पाप भी लगा, इसलिए ये राजा के घर में पुनर्जन्म लेगा। लेकिन ब्याही गाय को पानी पीते हुए हटाकर इसने खुद पानी पिया तो इस दोष के कारण यह राजा के जन्म में निसंतान रहेगा। उसके बाद वह वेश्या अगले जन्म में महिष्मती प्रतापी राजा के यहाँ पुत्र के रूप में पैदा हुआ। राजा ने अपने पुत्र का नाम महीजीत रखा। युवा अवस्था आने पर राजा ने अपने पुत्र का विवाह एक सुंदर सुशील सुसंस्कृत राजकुमारी से करा दिया। विवाह होने के कई बरस तक राजा रानी को कोई पुत्र नहीं हुआ। राजा महीजीत पुत्र न होने के कारण हमेशा चिंतित रहते थे। इस जन्म में राजा महीजीत अत्यंत प्रतापी, धर्मात्मा, दानी, न्यायप्रिय थे। राजा अपनी प्रजा की देखभाल अपने पुत्र के समान ही करते थे। पुत्र के बिना राजा को राज्य सुख दुखदाई प्रतीत होता था। राजा ने पुत्र प्राप्ति के लिए अनेक यत्न करे, लेकिन सभी निष्फल रहे। राजा ने अपने गुरु के कहने से पुत्रेष्टि यज्ञ भी किया, लेकिन कोई लाभ नहीं मिला। राजा रानी की धीरे धीरे उम्र बढ़ रही थी। राजा वृद्धावस्था को प्राप्त होने लगा। तब एक दिन राजा ने अपने मंत्रियों, दरबारियों और प्रजा के गणमान्य लोगों को राज दरबार में बुलाया और सबको अपना दुख सुनाया और कहा कि हे महानुभावों, मैंने अपने जीवन काल में कोई पाप नहीं किया। मैंने कभी किसी का दिल नहीं दुखाया। मैंने हमेशा गरीबों, निसहायों और जरूरतमंदों की मदद करी।
ब्राह्मणों, महात्माओं और साधु सन्यासियों का सम्मान किया और खूब अन्न धन रुपयों का दान करा। प्रजा का पालन मैं पुत्र के समान ही करता रहा। मैंने धर्म युक्त राज्य किया, लेकिन अभी इस समय मैं महान दुख भोग रहा हूँ। मैं एक पुत्र की इच्छा करता हूँ, लेकिन पुत्र सुख क्या होता है यह मैंने अभी तक नहीं जाना। मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा। और ऐसा कहकर राजा के आंखों से आंसू बहने लगे। तब राजा के दुख से सभी मंत्रीगण और प्रजागण भी उदास हो गए। उसके बाद सभी मंत्रियों और प्रजा के गणमान्य लोगों ने आपस में सलाह मशवरा किया कि हमें राजा के दुख का निवारण जानने के लिए मुनियों और ऋषियों के पास जाना चाहिए। तब राजा के मंत्री और प्रजा के गणमान्य लोग मुनियों और ऋषियों के पास वन मन भटकने लगे। तब भटकते भटकते वे सभी मंत्री और प्रजा के लोग लोमेश ऋषि के आश्रम में पहुंचे। लोमेश ऋषि ने अपने तपोबल से पता लगा लिया कि ये सभी आश्रम में क्यों आए हैं। सभी मंत्रियों और प्रजा के गणमान्य लोगों ने लोमेश ऋषि को दंडवत प्रणाम किया और अपने आने का कारण बताया और बोले कि हे ऋषिवर, आप तो अंतर्यामी हैं, आपसे भला क्या छिपा है। आप तो वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्य काल के ज्ञाता हैं। आप ही बताइए कि हमारे राजा को पुत्र कैसे प्राप्त होगा। जिस राज्य का राजा दुखी हो उसकी प्रजा और मंत्री कैसे सुखी हो सकते हैं। तब लोमेश ऋषि ने एक क्षण के लिए अपने नेत्रों को बंद किया और राजा महीजीत के पूर्व जन्म के कर्मों का पता लगाने लगे। थोड़ी देर के बाद लोमेश ऋषि सभी मंत्रियों से बोले कि हे महानुभावों, आपका राजा पूर्व जन्म में एक वेश्या था। वह अपने काम की वजह से एक नगर से दूसरे नगर में जाया करता था। तब एक बार दो दिन भूखा प्यासा रहने से अनायास ही उसका सावन मास की एकादशी का उपवास हो गया। द्वादशी को जब वह तालाब पर पानी पीने गया तो वहां एक ब्याही गाय पहले से ही पानी पी रही थी। तब उस वेश्या ने ब्याही गाय को हटा कर के खुद पानी पीने लगा। चूंकि उस वेश्या ने सावन मास की एकादशी का उपवास किया तो इस जन्म में वह राजा बना, लेकिन गाय को हटाकर के खुद पानी पीने की वह सजा भुगत रहा है। उसी पाप दोष के कारण राजा बेऔलाद है, पुत्र वियोग का दुख भोग रहा है। तब एक समझदार मंत्री ऋषि से बोला कि हे महर्षि, धर्मशास्त्र में लिखा है पुण्य करने से पाप नष्ट हो जाते हैं, इसलिए हे महर्षि कोई ऐसा उपाय बताइए जिससे हमारे राजा के पूर्व जन्म के पाप नष्ट हो जाए। तो लोमेश ऋषि ने कहा कि यदि सावन मास की एकादशी का व्रत तुम सब राजा रानी के साथ करो, रात्रि जागरण करो और तुम सब अपने व्रत का पुण्य फल राजा को प्रदान कर दो, तो निश्चय ही तुम्हारे राजा को पुत्र रत्न की प्राप्ति होगी। उसके बाद मंत्रियों ने लोमेश ऋषि से एकादशी की पूरी विधि जानी और उन्हें प्रणाम करके वापस अपनी नगरी में लौट आए। तब सभी मंत्रियों और प्रजा के गणमान्य लोगों ने पुत्र देने वाले व्रत का समाचार राजा रानी को सुनाया। उसके बाद सावन मास की एकादशी का व्रत राजा रानी के साथ सभी मंत्रियों और प्रजा के वासियों ने भी किया। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का पूजन किया और रात्रि जागरण में सबने समय बिताया। और द्वादशी के दिन सभी मंत्रियों और प्रजा के लोगों ने अपने व्रत का पुण्य राजा रानी को सौंप दिया। उस व्रत के प्रताप से रानी को गर्भ ठहर गया और नवे महीने में एक तेजस्वी पुत्र पैदा हुआ और इस लोक का सुख भोग कर राजा रानी और प्रजा के लोग बैकुंठ को प्राप्त हुए। एक नगर में एक समर सिंह नाम का राजा था। उनकी रानी का नाम चंद्रावती था। राजा बड़ा ही दयालु, धार्मिक, दानप्रिय, सत्यवादी और प्रजा का रक्षक था। दोनों राजा रानी भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी के परम भक्त थे। वे हर एकादशी का व्रत पूरे विधि विधान से और निस्वार्थ भाव से करते थे। राजा ने अपने राज्य में जगह जगह पाठशालाएं, अस्पताल, गौशाला, धर्मशालाएं, विधवा आश्रम खुलवा रखे थे। राजा समय समय पर यज्ञ, हवन, पूजा पाठ भी करवाता रहता था। राजा के दरबार में रोज सुबह अन्न वस्त्र का दान गरीबों जरूरतमंदों में होता था। पंडितों, विद्वानों, साधु संतों का राजा आदर सत्कार करता था और रोज एक टका सोने का दान देता था। राजा के राजकोष में कभी भी धन की कमी नहीं आई। प्रकृति भी उनके नगर पर मेहरबान रही। कभी भी अकाल, बाढ़ आदि परिस्थितियां नहीं आई। सब कुछ सही चल रहा था। लेकिन राजा को एकमात्र दुख था कि उनकी शादी को कई साल बीत गए, लेकिन राजा रानी को औलाद सुख की प्राप्ति नहीं हुई। तब एक दिन उनके राज्य में एक महान ज्योतिषी आए। राजा रानी ने उन ज्योतिषियों को अपना दुख कह कर सुनाया।
तब उस ज्योतिषी ने राजा रानी को सुझाव दिया कि हे राजन, आप दोनों वेश बदलकर मेरे बताए हुए स्थान पर जाइए। हिमालय की गुफाओं में एक नामी संत महात्मा जी अन्न जल का त्याग करके कठोर तपस्या कर रहे हैं। वह साधु भी विष्णु भगवान का परम भक्त है। आप उनकी तपस्या में भंग डाले बिना उनकी सेवा टहल करिए। जब संत महात्मा जी तपस्या करके उठेंगे तो उनको एक अद्भुत शक्ति व मनोबल प्राप्त होगा। तब आपके द्वारा की गई सेवा से प्रसन्न होकर वो आपको पुत्र रत्न का वरदान जरूर देंगे। तब राजा रानी ने गरीब ग्वाले और ग्वालन का वेश बनाया और हिमालय की गुफा में उस साधु संत की सेवा करने के लिए पहुंच गए। बिना साधु की तपस्या में भंग डाले दोनों राजा रानी साधु की सेवा टहल करने लगे। रानी पूरे दिन साधु की सेवा पानी करती और राजा पूरी पूरी रात साधु की निगरानी करते कि कहीं कोई बिच्छू, चूहे, कीड़े मकोड़े साधु के ऊपर तो नहीं चढ़ गए। राजा कपड़े से उनको हटाता, रानी जंगल में से कंद मूल फल लाती। दोनों राजा रानी कंद मूल फल खाके ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए साधु की सेवा टहल करते रहे। राजा रानी के कठोर तप के आगे साधु की तपस्या फीकी पड़ गई। स्वर्ग में ब्रह्मा जी का सिंहासन डोल पड़ा। तब ब्रह्मा जी ने अपने दूतों को मृत्यु लोक में भेजा कि पता करके आओ कि कौन ऐसा है जो तप यज्ञ हवन से भी बड़ा तप यज्ञ कर रहा है, क्योंकि उनकी वजह से मेरा सिंहासन डोल पड़ा। तब ब्रह्मा जी के दूतों ने मृत्यु लोक में आकर पूरा पता लगाया और स्वर्ग में जाकर ब्रह्मा जी को पूरी सच्चाई बताई। तब ब्रह्मा जी इंद्र, सूर्य, वरुण, महेश सभी देवताओं को लेकर विष्णु भगवान के पास विष्णु लोक में गए और उनको पूरी बात बताई। तब भगवान विष्णु ने सभी देवताओं का आदर सत्कार किया और उनकी पूरी बात सुनने के बाद उन्हें आश्वस्त किया। सभी देवता वापस अपने अपने लोक को चले गए। तब भगवान विष्णु ने एक बूढ़े ब्राह्मण का रूप धरा और वहीं गुफा में पहुंच गए जहां वह साधु संत तपस्या कर रहा था और राजा रानी उनकी सेवा टहल कर रहे थे। जब राजा रानी ने ब्राह्मण वेशधारी बुजुर्ग व्यक्ति को देखा तो उन्होंने उनके चरणों को धोया और चरणामृत को अपने सिर पर छिड़का। तभी ब्राह्मण रूप में भगवान विष्णु जोर जोर से बोलने लगे, जिससे साधु की तपस्या भंग हो गई।
साधु ने अपने आसपास लोगों को देखा तो वह आग बबूला हो गया। उसने कहा कि अरे मूर्खों, क्या तुम्हें ज्ञात नहीं मैं यहाँ पर तप कर रहा था? तुम्हारे जोर जोर से बोलने के कारण मेरी तपस्या में भंग पड़ गया। मैं तुम्हें शाप देता हूँ। उस साधु के अहंकार और घमंड भरे स्वर में बोलते ही साधु की तपस्या निष्फल हो गई और उसका सारा तप जाता रहा। तभी वहां एक चमत्कार हुआ। ब्राह्मण वेशधारी बुजुर्ग व्यक्ति राजा रानी को साक्षात विष्णु भगवान दिखाई देने लगे, लेकिन साधु को ब्राह्मण वेशधारी बुजुर्ग व्यक्ति ही दिखाई दे रहा था। राजा रानी ने अपने सामने चतुर्भुज रूपधारी भगवान विष्णु को देखा तो वे उनके चरणों में गिर पड़े और जोर जोर से जय हो विष्णु भगवान की, जय हो विष्णु भगवान का जयकारा लगाने लगे। तभी वह संत महात्मा राजा रानी के ऊपर जोर जोर से हंसने लगा और बोला कि अरे मूर्खों, यह कोई विष्णु भगवान नहीं, यह तो ब्राह्मण वेशधारी बुजुर्ग व्यक्ति है। तब राजा ने विष्णु भगवान से कहा कि हे प्रभु, हे प्रभु, आप अपना रूप इस साधु महात्मा को भी दिखाइए। तब भगवान विष्णु ने कहा कि हे राजन, यह कोई साधु नहीं, यह एक पाखंडी ढोंगी साधु है। तब राजा ने भगवान विष्णु से कहा कि हे प्रभु, माना कि यह ढोंगी है, लेकिन यही मेरे प्रथम गुरु हैं, इसलिए आपको इनको दर्शन देना ही पड़ेगा। तब भगवान विष्णु ने अपना चतुर्भुज रूप साधु को भी दिखाया। अपने सामने भगवान को देखकर साधु उनके चरणों में गिर पड़ा और अपनी गलती की माफी मांगने लगा। तब साधु मन ही मन पछताने लगा कि ऐसी तपस्या का क्या मतलब है जिसमें मैं अपने क्रोध को भी वश में न कर पाया और मेरे सामने मेरे प्रभु आए और मैं उनको न पहचान पाया। साधु बार बार भगवान विष्णु से अपनी गलती की क्षमा मांगने लगा। तब भगवान विष्णु ने राजा रानी को पुत्र रत्न का वरदान दिया। तब साधु ने भगवान से कहा कि हे ईश्वर, कृपया करके मुझे भी मेरी तपस्या का फल दीजिए। तब भगवान विष्णु ने कहा कि अरे साधु, तेरी तपस्या तो निष्फल हो गई। साधु भगवान के चरणों में गिर कर गिड़गिड़ाने लगा। तब भगवान विष्णु ने साधु से कहा कि अरे साधु, तू पुरुषोत्तम मास में पूरे एक महीने तक पुरुषोत्तम मास के नियमों का सेवन कर, तुझे तेरी तपस्या का फल जरूर मिलेगा। ऐसा कहकर भगवान अंतर्ध्यान हो गए। उसके बाद राजा रानी ने भी साधु के साथ पुरुषोत्तम मास में एक महीने तक पुरुषोत्तम मास का सेवन किया, स्नान किया, व्रत किया और दान पुण्य किया। और पुरुषोत्तम मास के शुक्ल पक्ष में तैंतीस मालपुओं का एक कांसे के बर्तन में रख कर दान किया। उधर साधु ने भी पूरे एक महीने तक पुरुषोत्तम मास का स्नान, व्रत और दान पुण्य किया, जिससे उसको उसकी तपस्या का फल मिला। बात बहुत पुरानी है। एक गांव में कई जाति धर्म के लोग रहते थे। उस समय छुआछूत की प्रवृत्ति लोगों में घर करके बैठी हुई थी। उस गांव में छोटी जात के एक आध ही घर थे। उन्हीं में एक घर एक विधवा महिला व उसकी दस साल की बेटी गौतमी का था। दोनों माँ बेटी पूरे गांव का मेला ढोती थी, सड़क की झाड़ू लगाती थी। यह गांव गंगा के तट पर बसा हुआ था। तब एक बार की बात है, जब दोनों माँ बेटी गंगा तट पर झाड़ू बुहारी लगा रही थी तो उसकी बेटी ने कुछ स्त्री पुरुषों की बातें सुन ली। वे पुरुषोत्तम मास की महिमा और महात्म्य को बता रहे थे। उन स्त्री पुरुषों की बातें सुनकर दस साल की गौतमी का भी मन हुआ कि मैं भी पुरुषोत्तम मास का स्नान और व्रत करूं। तब घर आने के बाद गौतमी ने अपनी मन की बात अपनी माँ से कही तो उसकी माँ ने कहा कि बेटी, अगर तेरा मन है तो तू जरूर पुरुषोत्तम मास का स्नान और व्रत कर। तब बेटी बोली कि माँ, मैं भगवान की पूजा किस विध करूँगी, क्योंकि कोई हमें मंदिर में जाने नहीं देता। माँ, भगवान कैसे दिखाई देते हैं? मैंने तो आज तक भगवान के दर्शन मंदिर में जाकर नहीं करे और ना ही मैंने कोई उनकी मूर्ति और तस्वीर ही देखी। तब उसकी माँ बोली कि बेटी, भगवान तो कण कण में बसे हैं, उनके तो हजारों आंखें और हाथ पैर होते हैं। फिर गौतमी अपनी माँ से बोली कि माँ, क्या तुम मुझे भगवान की मूर्ति या तस्वीर बाजार से खरीद कर के ला दोगी? तब उसकी माँ बोली कि बेटी, भगवान की मूर्ति तो बहुत महंगी आती होगी, उसे खरीदना तो हमारे बस की नहीं है। हाँ, मैं तुम्हें कागज के भगवान की तस्वीर बाजार से खरीद कर ला दूंगी। दूसरे दिन गौतमी माँ से बोली कि माँ, मैं तुम्हारी जगह गंगा तट पर झाड़ू बुहारी लगाने चली जाती हूँ, आप मेरे लिए बाजार से कागज के भगवान की तस्वीर ला दो।
तब गौतमी अपनी माँ की जगह गंगा तट पर झाड़ू बुहारी करने चली गई। उधर उसकी माँ बाजार में भगवान की तस्वीर वाली दुकान के सामने जाकर के खड़ी हो गई। वह एक कोने में खड़ी थी और उसे डर भी लग रहा था और घबराहट भी हो रही थी कि कहीं दुकान का मालिक उसे डांट डपट कर भगा न दे। वह बहुत देर तक वहीं खड़ी रही। तभी दुकान के मालिक की नज़र गौतमी की माँ पर पड़ी। दुकान के मालिक को उसे देखकर बहुत क्रोध आया। उसने अपने नौकर से कहा कि अरे ओ शामू, उस छोटी जात की महिला को दुकान के सामने से भगा करा। अगर मेरे ग्राहकों ने उसे मेरी दुकान के आसपास देख लिया तो कोई मेरी दुकान से सामान नहीं खरीदेगा। नौकर ने मालिक की आज्ञा का पालन किया। वह गौतमी की माँ के पास गया और बोला कि चल भाग यहाँ से, मालिक ने तुझे यहाँ खड़ा रहने से मना किया है। तब गिड़गिड़ाते हुए गौतमी की माँ दुकान के नौकर से बोली कि अरे भाई, मुझे भगवान की तस्वीर चाहिए। मेरी बेटी पुरुषोत्तम मास में स्नान और व्रत करना चाहती है, उसे भगवान की पूजा करनी है और दर्शन करने हैं। और अपनी फटी पुरानी साड़ी के पल्लू से दस रुपए का नोट नौकर की तरफ बढ़ाते हुए बोली कि अरे भाई, ये दस रुपए लो और मुझे भगवान की कागज की तस्वीर ला दो। नौकर ने कहा कि दूर दूर, बावली हुई है, मैं तेरे अड़ूंगा, अगर मालिक ने मुझे देख लिया तो काम से निकाल देंगे, चल भाग यहाँ से, क्यों सुबह सुबह मेरे पेट पर लात मार रही है, तेरी वजह से दुकान का मालिक मुझे अपनी नौकरी से निकाल देगा और दोबारा तू यहाँ सामने आकर खड़ी मत होना। गौतमी की माँ दुखी मन से घर आ गई। थोड़ी देर बाद गौतमी भी घर आ गई। फिर माँ ने गौतमी को पूरी बात बताई। गौतमी में तो पुरुषोत्तम मास का स्नान और व्रत करने का इतना उत्साह भरा हुआ था तो वह माँ की बात सुनकर दुखी नहीं हुई। उसने कहा कि माँ, कोई बात नहीं, अगर दुकान के मालिक ने तुमको भगवान की तस्वीर नहीं दी तो कोई बात नहीं। माँ, तुम ही तो कहती हो कि भगवान कण कण में बसे हैं। माँ बोली, हाँ बेटी, सब लोग तो यही कहते हैं कि भगवान कण कण में रचते और बसते हैं। उसी समय गौतमी घर के बाहर गई और बजरी में से पांच पत्थर उठाकर लाई और बोली कि माँ, क्या इन पत्थरों में भी भगवान होंगे? माँ ने कहा कि हाँ बेटी, इन पत्थरों में भी भगवान वास करते हैं।
तब गौतमी माँ से बोली कि माँ, मैं अब पूरे पुरुषोत्तम मास में इन्हीं पत्थरों की पूजा करूंगी और व्रत करूंगी, मुझे भगवान जरूर दर्शन देंगे। माँ ने कहा कि बेटी जरूर देंगे। माँ, मैं तुम्हें भी भगवान के दर्शन कराऊंगी। फिर गौतमी ने उन पांचों पत्थरों को खूब रगड़ रगड़ कर धोया, उनके ऊपर भगवान के नाम लिखे और पूरे पुरुषोत्तम मास में रोली मोली चावल लगाकर पूजा करने लगी और रोज खिचड़ी और रोटी का भोग लगाने लगी। तारों के छांव में उठकर स्नान करती और तारों के छांव में शाम को ही वह व्रत खोलती और दिन में अपनी माँ के साथ गंगा तट पर झाड़ू बुहारा करने जाती तो वहाँ चुपचाप एक कोने में बैठ जाती। वहाँ बहुत सारे स्त्री पुरुष गंगा तट पर स्नान करके पुरुषोत्तम मास की कथा कहानियों और महात्म्य को आपस में एक दूसरे को सुनाते। तो गौतमी वहीं बैठकर पुरुषोत्तम मास की कथा कहानियाँ और महात्म्य को सुनने लगी। इस तरह गौतमी रोज सुबह तारों की छांव में उठती, नहाती धोती, पंच देवताओं को नहलाती, उन्हें केसर तिलक चावल रोली मोली चढ़ाती, अगरबत्ती करती, दीपक करती और शाम को खिचड़ी का भोग लगाती और खुद भी तारों के छांव में व्रत खोल लेती। तब पंच देवताओं का सिंहासन डोल पड़ा। तब ब्रह्मा जी ने पंच देवताओं से कहा कि हे पंच देवताओं, मृत्युलोक में एक दस साल की लड़की पुरुषोत्तम मास का स्नान और व्रत कर रही है। उसकी जिद है कि वह भगवान का दर्शन करना चाहती है। अगर आज आप उस छोटी सी अबोध कन्या की नहीं सुनेंगे तो कलयुग में आपको कौन पूजेगा। तब सभी पंच देवताओं ने ब्रह्मा जी से अनुमति ली और उस कन्या की झोपड़ी में जाकर प्रकट हो गए। उस समय सुबह के तीन बज रहे थे। झोपड़ी में चारों तरफ प्रकाश फैल गया। तभी गौतमी गौतमी की आवाज़ सुनकर गौतमी ने एक आंख खोलकर देखा तो उसे पांच जने दिखाई दिए। गौतमी ने अपने बगल में सो रही माँ को देखा। तब पंच देवताओं ने कहा कि गौतमी, हम तुम्हारे पंच देवता हैं। हम तेरे पुरुषोत्तम मास के स्नान, व्रत और पूजा से प्रसन्न हुए। तुम कोई भी पांच वरदान मांग लो। गौतमी भगवान से उठकर बातें करने लगी। तभी उसकी माँ की नींद भी खुल गई। माँ ने कहा कि बेटी, तू किसके साथ बातें कर रही है, क्यों अकेले नींद में बड़बड़ा रही है? गौतमी ने कहा कि माँ, मैं पुरुषोत्तम मास के पंच देवताओं से बातें कर रही हूँ। माँ ने पूरी झोपड़ी में नजरें घुमाई और बोली कि बेटी, मुझे तो कोई दिखाई नहीं दे रहा। तब गौतमी बोली कि हे प्रभु, मेरा पहला वरदान है कि आप मेरी माँ को भी दर्शन दीजिए। तब गौतमी की माँ को भी पंच देवता दिखाई देने लगे।
माँ तो पागलों की भांति कभी भगवान के चरणों में गिरती, कभी नाचती, कभी ताली बजाती, तो कभी जोर जोर से जय हो पंच देवताओं की, जय हो पंच देवताओं की करती। उसके बाद गौतमी ने कहा कि हे पंच देवताओं, मुझे एक भाई दीजिए। तभी सोने के पलने में एक बहुत सुंदर शिशु आ गया। उसके बाद पंच देवताओं ने कहा कि पुत्री, तुम तीन वरदान और मांगो। तब गौतमी बोली कि हे देव, हमें कोई भी मंदिर में नहीं जाने देता, इसलिए आप सदा सदा के लिए मेरे घर में ही वास कीजिए, ताकि मैं रोज आपका दर्शन कर पाऊं और पूजन कर पाऊं। तभी उसकी कुटिया एक महल में बदल गई और महल के एक कोने में पंच देवता विराजमान हो गए। चौथे वरदान में गौतमी ने खूब धन धान्य मांगा और पांचवें वरदान में उसने भगवान की भक्ति मांगी। उसके बाद पंच देवता अंतर्ध्यान हो गए। सुबह पूरे गांव में यह खबर आग की तरह फैल गई कि गौतमी का घर एक ही रात्रि में महल में बदल गया। रातों रात उनका घर धन धान्य से भर गया और उन्हें एक भाई भी आया है और उसे पंच देवताओं ने दर्शन भी दिए हैं। कुछ जलने भुलने वाले लोगों ने इसकी सूचना राजा को दे दी। तब राजा ने अपने सैनिकों को भेजकर उनको घर से धक्के मारकर निकलवा दिया और उनका महल नुमा घर धन धान्य को हड़प लिया। तब उसी रात्रि को पंच देवताओं ने राजा को स्वप्न में जाकर दर्शन दिया और कहा कि हे राजन, तुमने गौतमी और गौतमी की माँ को उनके घर से बेदखल किया, उनका सारा धन धान्य ले लिया। तुम उन्हें उनका घर और उनका धन वापस लौटा दो। अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो मैं तुम्हारा ये सारा वैभव नष्ट कर दूंगा। दूसरे दिन राजा ने अपने स्वप्न वाली बात अपने राज्य ज्योतिषियों को, मंत्रियों को, संतरियों को और रानी को सुनाया। तब राज ज्योतिषी ने राजा से कहा कि हे महाराज, गौतमी और गौतमी की माँ को पुरुषोत्तम मास का स्नान और व्रत करने का फल मिला है, अतः आपको उनका घर और उनका धन धान्य वापस लौटा देना चाहिए। यह उनको पुरुषोत्तम मास के स्नान और व्रत के सत का रूप में मिला है। तब राजा ने पूरे सम्मान के साथ गौतमी और गौतमी की माँ को उनका घर और उनका धन लौटा दिया और साथ ही 500 स्वर्ण मुद्राएं भी दी। उसके बाद राजा ने पूरी नगरी में ये ढिंडोरा पिटवा दिया कि सभी को पुरुषोत्तम मास में स्नान, व्रत और दान पुण्य करना चाहिए।
एक बार एक ब्राह्मण अपने बेटा बहू के साथ रहता था। बेटे की नई नई शादी हुई। वह ब्राह्मण साल की चौबीस एकादशी का उपवास रखता था। जब उसकी पत्नी जीवित थी तो वे दोनों रखते थे, लेकिन पत्नी के मरने के बाद ब्राह्मण अकेले ही एकादशी का उपवास करता रहा। फिर एक बार पुरुषोत्तम मास की एकादशी आई तो ब्राह्मण ने अपने बेटे की नई बहू से कहा कि बेटी, कल मेरा पुरुषोत्तम मास की एकादशी का उपवास है। मैं एकादशी के दिन अन्न नहीं खाता। तुम मुझे एक बार सुबह चाय बना देना और शाम को फलाहार दे देना। तो नई बहू अपने ससुर से बोली कि पिताजी, घर में तो फल नहीं है। तब ब्राह्मण बोला कि कोई बात नहीं बहू, तुम मुझे दिन में तीन बार चाय बना कर के दे देना। तब दूसरे दिन एकादशी को ब्राह्मण सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठा, तालाब पर स्नान करने गया, पूजा पाठ करी और एकादशी के व्रत का संकल्प लिया। फिर वह अपने बेटे की बहू से चाय मांगने लगा। बहू अपने ससुर को चाय बना कर के देने लगी कि तभी उसकी पड़ोसन बातें करने के लिए घर आ गई और बहू को आवाज़ लगाने लगी। तब नई बहू ने पड़ोसन से कहा कि बहन, मैं अभी अपने ससुर के लिए चाय बना रही हूँ। तो पड़ोसन वापस चली गई। इस तरह पड़ोसन पूरे दिन में तीन बार बहू के पास आई तो हर बार बहू ससुर के लिए चाय बनाती हुई मिली। दूसरे दिन ससुर और पति के काम पर चले जाने के बाद पड़ोसन नई बहू के पास आई और बोली कि अरे बहू, कल मैं तेरे तीन बार घर आई, तू तीनों बार ही अपने ससुर के लिए चाय बना रही थी। बहू, तू इतना काम करेगी तो तू थक जाएगी और बीमार पड़ जाएगी। तो बहू ने पड़ोसन से कहा कि अरे बहन, कल मेरे ससुर का एकादशी का उपवास था, घर में फलाहार नहीं था तो मैंने उन्हें दिन में तीन बार चाय बना कर के दी थी। बेचारों ने चाय के ऊपर ही एकादशी करी। तब पड़ोसन बोली कि तुम सारे दिन काम करोगी तो थक जाओगी और बीमार पड़ जाओगी। ऐसा करना, जब दोबारा एकादशी आए तो उन्हें व्रत करने से मना कर देना और कहना कि मैं बार बार चाय बना कर के नहीं दूंगी। बहू बड़ी ही सीधी और सरल स्वभाव की थी। वह पड़ोसन की चालाकी भरी बातों के अर्थ को समझ नहीं पाई। इस तरह जब पंद्रह दिन बाद पुनः एकादशी आई तो ससुर ने नई बहू से कहा कि बहू, आज मेरा एकादशी का उपवास है, अगर आज भी घर में फल न हो तो तुम मुझे दिन में तीन बार चाय बना कर के दे देना।
तब नई बहू अपने ससुर से बोली कि पिताजी, अब मैं आपको चाय बना करके नहीं दूंगी, आप एकादशी का उपवास करना क्यों नहीं छोड़ देते? तब ससुर बोले कि बहू, मैं उपवास करना तो नहीं छोड़ सकता। तो नई बहू बोली कि फिर आप एकादशी के पुण्य को बेच दीजिए। उस दिन ससुर अपनी नई बहू की बात को सुनकर बहुत दुखी हुए। तब ब्राह्मण गमछा लेकर एकादशी के पुण्य को बेचने के लिए घर से निकल पड़े। घर से निकलने के बाद ब्राह्मण ने मन ही मन सोचा कि एकादशी करना तो मैं छोड़ नहीं सकता, अगर मैं एकादशी करना छोड़ूंगा तो मैं मृत्यु को प्राप्त हो जाऊंगा। फिर ब्राह्मण ने एकादशी के पुण्य को बेचने का मन बना लिया। वह गांव में जोर जोर से आवाज लगाने लगा कि कोई मेरी एकादशी के पुण्य को खरीद लो, कोई मेरे एकादशी के पुण्य को खरीद लो। इस तरह सुबह से दोपहर हो गई। तभी उनके नगर के राजा का महल आया। ब्राह्मण राजा के महल के नीचे आवाजें लगा रहा था कि कोई मेरी एकादशी के पुण्य को खरीद लो। राजा रानी ने ब्राह्मण की बात सुनी। तब राजा रानी ने अपनी दासी को भेजकर ब्राह्मण को महल में बुलवाया। रानी ने ब्राह्मण से पूछा कि हे महानुभाव, आप जरूर किसी परेशानी में हैं जो आप अपनी एकादशी के पुण्य को बेच रहे हैं। तब ब्राह्मण ने राजा रानी को पूरी बात बताई। तब राजा ने कहा कि हम आपके एकादशी के पुण्य को खरीदना चाहते हैं। तुम तराजू के एक पलड़े में बैठ जाओ, दूसरे पलड़े में हम सोने चांदी के सिक्के रखेंगे। हम तुम्हारे वजन के सोने चांदी के सिक्के देकर तुम्हारे एकादशी के पुण्य को खरीदेंगे। तब वह ब्राह्मण बोला कि हे महाराज, मुझे तराजू में बैठने की क्या जरूरत है, मेरा ये गमछा ही बहुत है। तब तराजू के एक पलड़े में ब्राह्मण ने अपना गमछा रखा और दूसरे पलड़े में राजा रानी सोने चांदी के सिक्के रखने लगे, लेकिन गमछा वाला पलड़ा टस से मस भी नहीं हुआ। राजा ने अपनी पूरी दौलत पलड़े में रख दी, लेकिन पलड़ा हिला भी नहीं। तब यह खबर पूरे गांव में आग की तरह फैल गई। सभी दरबारी, मंत्री, संतरी, प्रजा के गणमान्य लोग, प्रजा के लोग यह दृश्य देखने के लिए उमड़ पड़े। जब ब्राह्मण के बेटे की बहू को पता चला तो वह भी भागी भागी महल में आई।
उसने झट से अपने ससुर का गमछा उठा लिया और अपने ससुर से माफ़ी मांगने लगी और बोली कि पिताजी, मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं तो पड़ोसन की सिखाई सीख में आ गई, भला कोई एकादशी की भी कीमत हो सकती है। तब राजा रानी ने भी ब्राह्मण से अपनी गलती की माफ़ी मांगी, साथ ही ग्यारस माता से अपनी गलती की माफ़ी मांगी। फिर राजा रानी ने ब्राह्मण को खूब सारा धन देकर विदा किया। हे ग्यारस माता, जैसे आप उस ब्राह्मण के ऊपर टूटी वैसे सबके ऊपर टूटना, कहानी कहने वाले के ऊपर, सुनने वाले के ऊपर और हुक्कारा भरने वाले के ऊपर। काम्पिल्य नगरी में सुमेधा नाम का एक ब्राह्मण रहता था। उसकी पत्नी का नाम पवित्रा था। जैसा नाम था वैसे ही वह बड़ी ही पवित्र थी। वह ब्राह्मण किसी पूर्व जन्म के कारण अत्यंत गरीब था। उसे भिक्षा मांगने पर भी भिक्षा नहीं मिलती थी। वह सात घरों से भिक्षा मांगता या फिर वह पूरे गांव में फिर फिर कर भिक्षा मांगता तो भी उसे दो मुट्ठी ही आटा मिलता था। दोनों ब्राह्मण दंपति आतिथ्य सत्कार करना नहीं भूलते थे। अगर कोई अतिथि उनके घर भोजन के समय आ जाता तो ब्राह्मणी अपने हिस्से का भोजन अतिथि को खिला देती और खुद भूखी रह जाती थी। लेकिन वह ब्राह्मणी अपने पति से कभी कुछ नहीं कहती थी। जब सुमेधा ब्राह्मण ने अपनी स्त्री को दुर्बल देखा तो वह बोला कि हे प्रिय, जब मैं धनवानों से धन मांगता हूँ तो वे मुझे धन नहीं देते। गृहस्थी केवल धन से ही चलती है, अब मैं क्या करूं? इसलिए यदि तुम्हारी राय हो तो मैं परदेश जाकर के उद्यम करूं। इस पर उसकी स्त्री बोली कि हे पतिदेव, पति अच्छा या बुरा, वह जो कुछ भी कहे पत्नी को वही करना चाहिए। पूर्व जन्म में जो मनुष्य विद्या, भूमि, अन्न का दान करता है, उन्हें इस जन्म में वही विद्या, भूमि और अन्न दान में मिलता है। यदि कोई मनुष्य दान नहीं करता तो भगवान उसे केवल अन्न ही देते हैं। ये हमारे पूर्व जन्म के पापों का दोष ही है कि अन्न देवता हमसे इस जन्म में रुष्ट हैं। हे स्वामी, मैं आपका वियोग नहीं सह पाऊंगी। पति रहित स्त्री की संसार में माता पिता, भ्राता, ससुर सभी निंदा करते हैं, इसलिए आपको इसी स्थान पर रहना चाहिए। तब एक दिन कौंडिन्य मुनि उनके घर आए। कौंडिन्य मुनि को आया हुआ देखकर दोनों ब्राह्मण दंपति ने उनका खूब आदर सत्कार किया। उनके चरणों को धोकर चरणों उदक को सिर पर छिड़का और उन्हें कंद मूल फल खाने को दिया।
दोनों ब्राह्मण दंपति कौंडिल्य मुनि से बोले कि हे मुनिवर, आज हमारा जीवन सफल हो गया, आज हमारा घर धन्य हो गया, आपके आने से हम पवित्र हो गए। कौंडिल्य मुनि ब्राह्मण दंपति के आतिथ्य सत्कार से बहुत खुश हुए। कौंडिल्य मुनि ने कहा कि हे कल्याणी, तुम कोई वरदान मांगो। तब ब्राह्मणी कौंडिल्य मुनि से बोली कि हे मुनिवर, अगर आप हमारे आतिथ्य सत्कार से प्रसन्न हैं और हमें वरदान देना चाहते हैं तो आप हमें हमारी दरिद्रता को दूर करने का कोई उपाय बताइए। अभी कुछ दिन पहले ही मेरे पति परदेश में धन कमाने के लिए जाना चाहते थे, लेकिन मैंने उन्हें नहीं जाने दिया। मेरे ही भाग्य से हम दरिद्र हैं। मुझे पूर्ण विश्वास है कि अब आप ही हमें हमारी दरिद्रता को दूर करने का उपाय बताएंगे। अतः अब आप हमारी दरिद्रता को नष्ट करने का उपाय बताइए। इस पर कौंडिल्य मुनि बोले कि हे कल्याणी, पुरुषोत्तम मास के कृष्ण पक्ष की परमा एकादशी का व्रत पूरे विधि विधान से करने से इस जन्म के ही नहीं अगले पिछले सात जन्मों की दरिद्रता दूर हो जाती है। जो मनुष्य पुरुषोत्तम मास की हरिवल्लभा एकादशी का उपवास पूरे विधि विधान से और निस्वार्थ भाव से करते हैं, वे धनवान हो जाते हैं। इस व्रत में नाच गाना और रात्रि जागरण करना चाहिए। कुबेर को महादेव जी ने इसी व्रत के करने से धना अधिपति बना दिया। इसी व्रत के प्रभाव से सत्यवादी महाराज हरिश्चंद्र को पुत्र, पत्नी और राज्य का सुख प्राप्त हुआ। तब कौंडिल्य मुनि ने ब्राह्मण दंपति को परमा एकादशी के व्रत की पूरी विधि सुनाई। वह मुनि बोला कि हे ब्राह्मणी, परमा एकादशी से लगातार पांच रात तक तुम इस व्रत को करो। परमा एकादशी के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म से निवृत्त होकर विधि विधान से पंचरात्रि व्रत प्रारंभ करना चाहिए। जो मनुष्य परमा एकादशी से लगातार पंचरात्रि व्रत निर्जला रहकर करते हैं, वे अपने माता-पिता और स्त्री सहित स्वर्ग लोक को जाते हैं। जो पांच दिन तक संध्या को एक बार भोजन करते हैं, वे स्वर्ग को जाते हैं। जो मनुष्य स्नान करके पांच दिन तक ब्राह्मणों को भोजन कराते हैं, उन्हें संसार सागर के भोजन कराने जितना फल मिल जाता है। इस व्रत में जो घोड़े का दान करते हैं, उन्हें तीनों लोकों में दान करने जितना फल मिलता है। जो मनुष्य उत्तम ब्राह्मण को तिल सहित दान करते हैं, वे तिल की संख्या के बराबर विष्णु लोक में वास करते हैं। जो मनुष्य परमा एकादशी से लगातार पांच दिन तक ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं, वे देवांगनाओं के साथ स्वर्ग में आनंद सुख भोगते हैं।
हे पवित्रे, तुम अपने पति के साथ इस व्रत को पूरे विधि विधान से करो, इससे तुम्हें सिद्धि प्राप्त होगी और अंत में स्वर्ग को भोगोगी। कौंडिल्य मुनि के कथनानुसार उन्होंने परमा एकादशी का पांच दिन तक व्रत किया। व्रत समाप्त होने पर उसने देखा कि एक राजकुमार उनके घर के सामने खड़ा है। राजकुमार ने उन्हें एक उत्तम घर दिया जो समस्त वस्तुओं से धन धान्य से भरा हुआ था। राजकुमार उनको एक गांव भी देकर के गया, साथ ही एक महल नुमा मकान दिया। दोनों ब्राह्मण दंपति इस व्रत के प्रभाव से इस लोक के समस्त सुखों को भोग कर अंत में स्वर्गलोक को प्राप्त हुए। श्री कृष्ण भगवान बोले कि हे राजन, जो मनुष्य परमा एकादशी का व्रत करते हैं उन्हें समस्त तीर्थों, दानों आदि का फल मिलता है। जिस प्रकार संसार में दो पैर वालों में ब्राह्मण, चार पैर वालों में गाय, देवताओं में इंद्र श्रेष्ठ है, उसी प्रकार से महीनों में पुरुषोत्तम मास का महीना उत्तम है। इस महीने में पंचरात्रि अत्यंत पुण्य देने वाली है। इस महीने की पद्मिनी और परमा एकादशी श्रेष्ठ है। उनके व्रत से समस्त पाप क्षीण हो जाते हैं। दुर्बल मनुष्य को एक व्रत जरूर करना चाहिए। जो मनुष्य अधिक मास में स्नान और एकादशी का व्रत नहीं करते उन्हें आत्मघात करने जितना पाप लगता है। यह मनुष्य योनि बड़े पुण्य प्रताप से मिलती है, इसलिए मनुष्य को एकादशी का उपवास अवश्य करना चाहिए। हे युधिष्ठिर, आपने मुझसे पूछा था तो मैंने तुम्हें पूरा विस्तार से बताया। अब इसका व्रत भक्ति पूर्वक करो। जो मनुष्य पुरुषोत्तम मास की हरिवल्लभा एकादशी का व्रत करते हैं वे स्वर्ग में जाकर इंद्र के समान सुखों को भोगते हुए तीनों लोकों में वंदनीय और पूजनीय होते हैं। इस तरह आज हमने पुरुषोत्तम मास में एकादशी के दिन एकादशी की कहानियों को सुना। आशा करती हूँ आपको यह अध्याय अच्छा लगेगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानियों के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।